नमस्कार, आप देख रहे हैं AAWAZ AAPKA और आपके साथ है MS Pardesi. आइए आपको लिए चलते हैं सीधे। कारी कुशहा का पानी अब चंपावती, दमिली, मीरगंज, डकैता क्षेत्र को अपने घेरे में ले रही है। आइए जानते हैं banmankhi अंतर्गत कारी कुशहा दाह संस्कार के लिए भी समझ सकते हैं तो कभी जीवन दायनी बनकर सैकड़ों परिवार का पेट पालती है। कारी कुशहा तो रौद्र रूप धारण कर सताती है। कारी कुशहा उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर सदा बहने वाली कारी कुशहा कोसी की कहानी निराली है। कोसी की इस कभी न रुकने वाली धारा में banmankhi का इतिहास छुपा है। कहा जाता है कि इसी नदी के कारण banmankhi बसा है तथा छोटे-छोटे गांव का विस्तार हुआ है। यूं तो कारी कोसी सालों भर बहती है, परंतु बारिश के दिनों में यह विकराल रूप धारण कर लेती है, जिसके कारण प्रत्येक वर्ष इस नदी के कछार में बसे सैकड़ों गांव में बाढ़ आती है। इस नदी का उद्गम स्थल नेपाल माना जाता है तथा यह कोसी की सहायक नदियां में से एक है। प्रत्येक वर्ष कोसी में जलस्तर बढ़ने के बाद इसके जलस्तर में भी बढ़ोतरी होती है, जिसके कारण यह अपने रास्ते में तबाही मचाते चलती है और कुर्सेला के समीप गंगा में जाकर मिल जाती है। यूं तो बाढ़ के कारण इन दिनों कारी कुशहा कोसी की स्थिति भयावह है। भौगोलिक दृष्टिकोण से इस इलाके के लिए यह किसी वरदान से कम नहीं है। बाढ़ के दिनों में हिमालय एवं नेपाल से अपने साथ उपजाऊ मिट्टी लाकर इस इलाके के हजारों हेक्टेयर भूमि पर बिछा जाती है और रासायनिक खाद से बचाती है, जिसके कारण यह उपजाऊ मिट्टी सालों भर यहाँ के किसानों के खेत में सोना उगलती रहती है। वहीं अपनी जल धारा के साथ कारी कोसी अपने साथ कई प्रजातियों की मछली बहा कर लाती है, जिसमें इस इलाके के सैकड़ों परिवार की जीविका चलती है। खास करके महलदार इसका फायदा उठाते हैं। साथ ही अलग-अलग व्यंजनों के रूप में इस क्षेत्र में पाई जाने वाली रेवा, रेवड़ी, कबई, कतला, मांगुर, रेहू, दढ़ई, कुरसा, सिंघी, बामी, गड़े, झिंगवा, मुसहनी, अड़िया आदि दुर्लभ मछलियां परोसी जाती है, जबकि इस नदी के कारण सालों भर आसपास का हजारों हेक्टेयर भूमि हरी भरी रहकर हरियाली बिखेरती है, जिससे इस इलाके में स्वच्छ वातावरण कायम रहती है। हरियाली के कारण जमकर बारिश होती है और जल संकट जैसी समस्या उत्पन्न होने का खतरा इस नदी के कारण नहीं होने देती है। वहीं कारी कोसी की अविरल धारा जगह जगह बांध बनाने के कारण जरूर अवरुद्ध होती रहती है, परंतु बारिश के दिनों में रौद्र रूप धारण कर अपना रास्ता खुद प्रशस्त कर अविरल बहने रहने का इसका पुराना इतिहास रहा है। कारी कुशहा कोसी को है संरक्षण की आवश्यकता, क्योंकि कारी कुशहा की अविरलता को कायम रखने के लिए इसकी पर्याप्त साफ सफाई, इसकी संरक्षण की आवश्यकता सभी नेता द्वारा की जा रही है। लेकिन नदी की साफ सफाई नहीं होने के कारण इसकी स्वच्छता खतरे में है। नदी के किनारे अवैध मिट्टी एवं बालू खनन की इसकी अविरलता प्रभावित होती है, जिस कारण नदी की धारा विचलित होती रहती है। जानकारों का माने तो प्रत्येक वर्ष बरसात के दिनों में यह वैसे इलाके को प्रभावित करती है जहां कभी भी पानी नहीं गया है, इसलिए इसकी संरक्षण की आवश्यकता है। गाद की सफाई नहीं होने से बदलती रहती है कारी कुशहा की धारा। कोसी की प्रवाह प्राकृतिक रही है, क्योंकि यह अपने साथ भारी मात्रा में मिट्टी एवं गाद और जलकुंभी लाती है। जलधारा की दिशा में मिट्टी एवं गाद भर जाने के कारण यह अपनी मुख्य धारा से टेढ़ी मेढ़ी होकर खिसकती रहती है, जिस कारण से बाढ़ का खतरा प्रत्येक वर्ष बरकरार रहती है तथा इसका कोई अस्थायी निदान अभी तक नहीं है। हाँ, अब Purnia सांसद पप्पू यादव बांध का आवाज उठा रहे हैं। आपको बता दें कि यदि बरसात पूर्व से ही सरकारी स्तर से इसकी साफ सफाई पर ध्यान दिया जाए तो इस इलाके में बाढ़ का खतरा कुछ कम हो जाएगी। आपको जानकारी होगा कि कारी कुशहा नदी के तट पर पूसी पूर्णिमा मेले का इतिहास फिल्म तीसरी कसम के समझ में आएगा। अगर आप देखे हैं तो कारी कुशहा नदी के तट पर लगने वाली पूसी पूर्णिमा का मेला ऐतिहासिक रहा है। banmankhi के कुड़वा घाट मेला कोसी तट पर प्रदेश का चर्चित कुड़वा मेला लगा करता था, लेकिन यहाँ महीना भर लगने वाले मेले में दूर दूर से लोग कई दिनों की यात्रा कर नाव से पहुंचते थे। बताया जाता है कि राज कपूर और वहीदा रहमान की चर्चित हिंदी फिल्म तीसरी कसम में मेले का सीन यहीं पर फिल्माया गया था, जो कारी कुशहा कोसी की प्राकृतिक होने की याद दिलाती है। लेकिन भगवान भरोसे चल रहा है कोसी कल कल करती धारा अभी भी परियोजना का इंतजार कर रही है, क्योंकि कारी कुशहा कोसी के तटबंधों की देखरेख, इससे जुड़ी नहरों की देखरेख के लिए कोसी परियोजना सरकार की सिंचाई विभाग के तहत कार्य होती है। तीन दशक पूर्व इस परियोजना के तहत किसानों के खेतों तक कोसी का पानी पहुंचाया जाता था। सरकार ने छोटे-छोटे किसानों के इस महत्वपूर्ण योजनाओं से अब अपना मुंह फेर लिया है। यह हाल है कि चंद कर्मियों एवं चंद अधिकारियों की बदौलत विभाग संचालित है। विभाग में कर्मियों की सेवानिवृत्ति होने के बाद रिक्त स्थानों पर भर्ती बंद हो गई है। कहा जा सकता है कि कारी कुशहा अब आखिरी सांसें पल्स रेट के आधार पर घटती बढ़ती नब्ज नजर आ रही है। आप देख रहे हैं AAWAZ AAPKA24 और आपके साथ है MS Pardesi. चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सिर्फ यूट्यूब पे बोलें MS Pardesi, आपके सामने परदेसी हाजिर होगा और आपके साथ कदम से कदम मिला के चले।